और इसी दिशा में एक कदम है राष्ट्रिय शिक्षानीती 2020 शिक्षा का ये महायग्य है ये समागम प्रारंब हम करेंगे सरस्वती बंदना से बनारस हिंदू विश्विद्याले के संगीत एवं मंचकला संकाय की चात्राएं प्रस्तुत कर रही हैं सरस्वती बंदना है ये मेरा सिंदु हरने इमा जगमत सकलने जग कर दे इमा जगमत सकलने जग कर दे पत्रालू कित वो सब जन का सत्यमार्ग को ही अपनाए सत्यमार्ग को ही अपनाए वर्दे वर्दे हे माशार दे वर्दे वर्दे हे माशार दे मित्या मुद्धी का हु समानं सगर जगत को सजग कर दे सगर जगत को सजग कर दे वी मेरा सिंगो भर ले देमा जगमग सकल ये जगत कर दे सत्य हो जीवन और राचरन सत्य हो जीवन और राचरन वित्या का अभिमान ना हो वे वित्या का अभिमान ना हो वे शम का पल सब को मिल जाए ऐसी सफल साधना हो वे ऐसी सफल साधना हो वे वर्दे वर्दे हे वाशार दे वर्दे वर्दे हे वाशार दे कलुष भाब ना मन मिनाये पामन सब के करम कर दे पामन सब के करम कर दे दिने रसिम को घर दे ये वाशार जग मग सकर ये जग कर दे जग मग सकर ये जग कर दे जग मग सकर ये जग कर दे प्रोफेसर रवी भटनागर की स्वर रचना और प्रोफेसर संगीता पंडित के निर्देशन में काशी हिंदू विश्विद्याले की ये छात्रा हैं आपके सम्मुक सरस्वती बंदना प्रस्तुत कर रही थी काशी में माननी प्रधान मंत्री जी का आगमन हर बार काशी को एक नया फ्लेवर और नया कलेवर देता है मैं हम सब की भावनाओं को व्यक्त करने के लिए माननी श्री धरमेंद्र प्रधान जी से अनुरोध करूंगी कि हम सब के और से माननी प्रधान मंत्री जी को अंग वस्द्र भेंट कर उनका स्वागत करें और इस्मृति चिन्न प्रदान करके उनका अभिनंदन भी करें और आप सब अपनी भावनाओं को तालियों के माध्यम से मंच तक पहुचाएंगे एक बार पुना माननी प्रदान मंत्री जी की गरिमा मयू पस्थिति को नमन और अप मैं माननी ये श्रीधरमेंद्र प्रदान जी से अनुरोध करूँगी कि वो आज की सुवसर पर हम सब की और से अतितियों का स्वागत करें और इस महतुपूर्ण विशे पर अपने विचार भी प्रस्थुत करें भारत के सबसे लोकोप्रिय जननेता यश्री प्रदान मंत्री जो लोक्षभ हमें बारणाशी का प्रतिनीधित्व करते हैं मानने स्री नरेंदर मुदी जी उत्तर प्रदेश की महामहिम राज्यपाल स्रीमति आनन्दी बेन पठेल जी उत्तर प्रदेश की लोकोप्रिय मुक्षभ मंत्री योगी आदित्यनाद जी केंदिरिया सिख्षा मंत्राणे में मेरे सहयोगी डॉक्टर सुबा सरकार जी अरनपूर्णा देवी जी डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंग जी उत्तर प्रदेश की उच्चे सिख्षा मंत्री स्री योगेंदर उपाधे जी उत्तर प्रदेश की तक्निकी सिख्षा मंत्री प्रदेश की उच्च शिक्षा राजिय मंत्री आदर्णिय राजिनी तिवारी जी देश की बरिष्ट विद्वान शिक्षा निति के ड्राप्टिंग समीति की अध्यक्सिय डॉक्टर के कस्तुरी रंगन जी देश भर के विश्व विद्याले और उच्च शिक्षा संस्तानों की कुलपती और निद्देशक समोह प्राध्यापक समोह विद्वान गन शिक्षावीत आमंत्रित अतिति गन वो मिडिया के मित्रा अध्यासिक सहर कासी में सिक्षा जगत के इस भव्य समिलन में आप सभी का स्वागत करना मेरे लिए सनमान और सोभग्य की बात हैं इसलिए मैं इस सास्वत सहर के आराध्या कासी विश्वनात की चरण में बिनम प्रणाम करते हुए अपनी बात आरम करता हूं यह सबसे पुरानी जिवनत सहर है जो प्राचीन काल से ही ज्ञान वों सिखाने का की विश्व पिख्यात केंद्र रहा है हमारी देश की इवाओं की भविश्य और उच्चे शिख्या पर विमर्ष के लिए बारणाशी सबसे बहत्रिन स्तान है क्योंकि यहां के कणकण में हमारी प्राचीन, दरोहर, संस्कुर्ती वो ज्ञान रासी समाहीत है राश्टिय शिख्या निती 2020 एक दार्शनिक दस्तावेज, एक फिलोशोपिकल डकुमेंट है मेरा मानना है कि सम्विधान के बाद NEP 2020 एक ऐसा दस्तावीद है जिसे देश भर में कई स्तर पर विचार विमर्ष, चर्चा, जन भागीदारी और समाद के बाद आकार दिया गया है सम्विधान की समान ही NEP 2020 हमारी देश की दुविधा और संद्य से बाहर निकालने का विचार आत्मा, बुद्धी और कार्य में भारती होने का गहन गर्व पैदा करता है NEP की घोसना के बाद से ही हम उसी के क्रियाइनों के लिए हर कदम पर माननिय प्रदान मंत्री जी का मार्ग दर्सन मिलते रहा है और आज हम सभी का एक बार फिर मानिय प्रदान मंत्री जी का सानिक ध्या उनकी आसरिवाद स्नेह और वो मार्ग दर्सन का सोभाग्य प्राप्तो होगा मानिय प्रदान मंत्री जी आपकी गरिमा में उपस्तिती ने हम सभी ने सभी में नई उर्जा और पिर्णा का संचार किया है पुरा देश, सिख्या जगत की ओर से आपका हार्दी का भी नंदन और श्वागत करता हूँ पिछले महिने मान्य परदान मंत्री जी की नेत्रूतों में राज्य की मुख्या सचीवों ने देजबर में एनिपी की क्रियायनों की गती देने की बारे में बिचार बमर्श किया था इसी बिचार वीमर्ज को अगले चर्ण की रूप देने में हम सब अखिल भारतिय शिक्षा समागम के लिए एकत्रित हुए हैं इस तीन दिनों में आप सभी को कुछ विशे पे गहन बिचार वीमर्ज करने के लिए अनुरूद करता हूँ कि हम अपने समय की जरूरत की अनुसाद अपने चात्रों के सही माइने में ज्ञान और कोशल दे रहे हैं कि हमारी पाठ्यक्रम हमारी युवाओं के आकांख्यकों अनुरूप हैं क्या हमें अपनी कैरिकुलम, कोर्स और उच्च शिक्षा, कोवसल ततानुसंदहन के प्रती दुरुष्टिकोर्ण में व्यापक परिवर्तन के आपशक्ता है NEP 2020 हमें यथास्तिती और कोठवर्ता को तोड़ना तथा प्रगतशील, मानशिक्ता को तथा साथ अपने राष्ट की जिवन में परिवर्तन करी बदलाब की और बढ़ाने का अबसर पदान करती है हमारी देश में 15 से 25 आयू बर्ग में दुनिया की सबसे बड़ी युवा अबादी है यानि लगबग 25 कोरण अबादी है ये डेमोंग्राफिक डेविडेंट हमारी पास ज़्यादा समय नहीं रहेगा हमारी पास 25 साल ही रहेगा जिसे हमें अमुर्द काल भी कहते हैं ये सुनिशिर करने के लिए हम सब युवा की उर्जा, ख्यमता और पुरी तरफ शूपयों कैसे करें और ग्यान तता शिक्या की खेत्र में पूरी दुनिया का नेतुर्तों करें एही एनिपी टॉंटी टॉंटी की दिशादर्सन है विश्व विद्याले और उच्छ सिक्या संस्तान ने केबल विद्यारतियों को की जीवन की बहतरी बनाने के लिए नहीं बल्कि एक रास्टर में सभी जीवन की कल्यान के लिए उद्दिष्ट है हमारी रास्टर की ग्यान परंपरा की जणे कई सदियों गहरी है और एनिपी इसी भारतियों ग्यान परंपरा की आधार पर मजबूत न्यू स्तापीद करके देश की शिक्या विवस्ता को भविश्य की सुरुनिमा आकार देना चाहती है एक किश्वी शदी ग्यान की शदी है भारत सबचे पूरानी सभ्यताओं में एक है और एक ग्यान समाज की रूप में उभरती अर्थववास्ता को समुर्द भविश्य की ओर ले जाने में क्याप्टेन बनना सुभाविक है देश शिवाओं की केबल जॉब शिकर की रूप में संतुष दिखने की बजाएं भविश्य में जॉब क्रियेटर्स की रूप में देखना चाहती है बंदी बंधाई अतवस्तापित सिमाओं में आगे बढ़ना पुशिंग दा बाउंडरीज असंभव का सपना देखना ड्रिमिंग अफ इंपसिबूर और फिर उसे पूरा करना ही भविश्य की सफलता की कुंजी है देश की साकरात्मक सोच साथ ब्यापक परिवर्तन की युच्चाहा रखने बाले युवाओं की जरुरत है जो किसी भी स्थिती में समझोता करने की बजाएं उसे बदलने की चाहांस रखते हैं इसी भविय अखिल भारत के सिख्या समागम में उपस्तित लोगों की यह जिमेवारी है की वो यह सुनिष्ट करें की साकरतमक सोच वो उग्यान की दुनिया में शिखर पर जाने की यह इच्चा निरंतर रहें और भविष्य के लिए भारत के पत को रुशन करने के लिए मसाल की रूप में कार्य करें तो हमें यहां बारणासी जैसे सबसे पवीत्र सहर में एनिपी क्रियानों और हमारा देश की जिबन में परिवर्तन कारी बदलाव लाने की कोई कसर नहीं छोड़ने का संकल्प लेना चाहिए जै भारत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद मानिनी सेवा, सुरक्षा और सुशासन के प्रतिसमर्पित हैं माननी मुख्यमंत्री माननीशी यूगिया दितिनाथ जी जो विकास के नए आयामों और नए किरतिमानों के साथ उत्तर प्रदेश की नई परिभाशा गढ़ रहे हैं स्वभाग्य है हमारा केस महत्वपूर्ण समागम के आयोजन का स्वभाग्य उत्तर प्रदेश को हमारी काशी को मिला मैं बहुत ही आदर के साथ माननी मुख्यमंत्री महदे से अनुरोध करूँगी केस सुअफसर पर अपना उड़ोध हूँगे आदनिय प्रदान मंत्री जी प्रदेश की माननी राज जिपाल स्रिमती आनंदी बेन पतेल जी केंदरिय शिक्सा मंत्री मान्य स्री धर्मेंदर प्रदान जी केंदर सरकार के सभी मान्य मंत्री गान सी सुवास सरकार जी मान्य स्रीमती अनुपुर्णा देवी जी प्रदेश सरकार में मेरे सहयोगी मंत्री उच्च शिक्सा के मंत्री सियोगेंदर उपाध्य है जी तक्निकी सिक्सा विभाग के मंत्री सियासी इस पटेल जी उच्च शिक्सा विभाग के राज्य मंत्री सिमती रजनी तिवाडी जी ड्राप्टिंग कमेटी एनिपी के अध्यक्स डॉक्टर के कस्तुरी रंगंजे, देश भर के आईवे हमारे सभी समानित सिक्साविद, बाबा विश्वनात के इस पावन धाम पर और आधनिय प्रधान मंत्रीजी के इस कर्म साधना की उनकी स्वयम की कासी में मैं प्रदेश सरकार की ओर से देश भर से आई हुए आप सभी सिक्साविदों की ओर से आधनिय प्रधान मंत्रीजी का हिरदे से स्वागत करता हूं और विनंदन करता हूं। मैं शौसर पर अपने केंद्रिय मंत्रियों के साथ ही आप सभी सभी समानित सिक्षाविदों का भी काशी के इस धर्ति पर हिरदय से स्वागत करता हूं। काशी प्राचीन काल से ही भारत की आध्यात्मिक और सांस्कृतिक विरासत की प्रतीक रही है। यह बिद्या की नगरी है और हम सब आभारी हैं कि जब पूरी दुनिया इस सदी की सबसे बड़ी महमारी के सामने असमंजस की स्थिति में थी तब भारत के अंदर जीवन और जीविका को बचाने के साथ ही नए भारत की परिकल्पना को आगे वढ़ाने के लिए राश्टिय सिक्सानीती भारत रख रहा था देश के अपने वर्तमान और भावी पीड़ी के लिए प्रस्तुत कर रहा था। और आज ये मेरे लिए हारदिक प्रसंता का विस्य है कि उत्तर प्रदेश में राश्टिय सिक्सानीती के इन तीन दिवसिय कारिक्रम के दिश से देश भर के सभी सिक्सावित इसे लागू करने और इसकी भावी योजनाओं पर व्यापक मंधन करने के लिए कासी किस धर्द कि पर उपस्तित हुए हैं कासी और भारत की परमपरा वे से भी विध्या से जुड़ी वी रही है और आश्टिय सिक्सानिती भारत के उस बैदिक परमपरा का प्रतनित्व करती है जो यहुद घोस करती है कि आनो भद्रा करतो यंतो विश्वत यानि ज्यान को सभी दिसाओं से आने के लिए हमें द्वार खुले रखने चाहिए और राश्टिय सिक्सानेती ने देश की आजादी के बाद पहली बार आदने प्रधान मंत्री जी की पेंड़ना से वह ज्यान के सभी दिसाओं से आने के द्वार खोले हैं मैं इसके लिए देश भर के आप सभी सिक्सावितों की और से आदने प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से आभार व्यक्त करता हो उनका विरंदन भी करता हो आभार इस बात के लिए भी कि देश भर के सिक्सावित प्राचीन विद्या की इस नगरी में और पंडित मदन मोहन मालवी जी की इस कासी में जहां पर उन्होंने कासी हिंदो विश्व विद्याले भारत की प्राचीन और अर्वाचीन शिक्सा की एक नए केंद्र की रूप में 1916 में इस कासी में कासी हिंदु विश्विद्याले की अस्थापना की थी वहाँ पर आज सिक्सा मंत्राले भारत सरकार विश्विद्याले अनुदाना योग और कासी हिंदु विश्विद्याले मिलकर के इस सिक्सा महा समागम के आयुजन के साथ राश्टिय सिक्सा नीती पर व्यापक मंधन के लिए यहाँ पर बैठे हुए है निश्चिति मंधन की इस परंपरा से कोई अम्रित जरूर निकलेगा और वह द्वार पहले ही वह रास्ता पहली आधने प्रधान मंत्री जी की पेणा से राश्टिय सिक्सा नीती हम सब को प्रस्तुत कर चुकी है मैं इस उसर पर एक बार फिर से आधने प्रधान मंत्री जी का उन्हें की कासी में इस महा समागम कारिकरम के उद्गाटन कारिकरम के उसर पर यहाँ पर उपस्तित होने के लिए हिर्दे से स्वागत करता हूं अविनंदन करता हूं उत्तर प्रधेश राश्टिय सिक्सा नीती को सनातक अस्तर पर लागू कर चुका है और उत्तर प्रधेश के अंदर हमारे सभी कारिकरम को उत्तर प्रधेश ने आगे वढ़ाने का कारिक किया है यह ब्यापक सम्हावनावल अच्छेत रहे और जब देश भर के आप सभी सिक्सावित यहां पर उपस्तित्वें हैं मेरा अंडोध होगा कुछ चीज कुछ चीज़ों को लेकर के एकसर हम लोग देखते हैं एक हमारे महाविद्यायर बिश्व विद्यालेयों को सिक्सा के केंद्रों को अस्थानिय प्रस्तिती के इन रूप नवाचार और सोध के लिए अपने आपको तैयार करना होगा दूसरा सासन की योजनाओं से अपने आपको बैराग्य भाव रखने की वजाए उन सासन की योजनाओं के साथ जुड़ते वे चात्र चात्राओं को उन्हीं योजनाओं के साथ अगर हम विश्व विद्यालियों में सिक्षण संस्थानों में पहले दिन से ही लगना प्रारंब कर देंगे तो जब वह अपनी डिगरी लेकर के बाहर निकलेगा तो उसके सामने अपने जीवन की अनंत संभावनाओं के द्वार स्वता खुले वे हो दिखाई देंगे और यहा कार्य राष्टिय सिक्षानीती इस बात की पेंड़ना तो हमें देई रही है लेकिन आप सभी सिक्षा विदों के माद्यम से इसे लागो करने में और मजबूती के साथ एक मदद पर आप तो हो सकती है मैं एक बार फिर से इस तीन दिवसिय सिक्षा महा समागम कारिकरम के लिए अपनी सुपकामनाई देता हूँ आप सब का हिर्दे से स्वागत करता हूँ राधने प्रधान मंत्री जी का आभार अविनंदन बेक्त करते वे बाणी को ब्राम देता हूँ धन्यवाद जय है बहुत बहुत धन्यवाद माननी आपके प्रेरिनादाई योद बोधन के लिए राष्ट्रिय शिक्षानीती 2020 के सफल क्रियानवेन के लिए एक छोटी से फिल्म बनाई गई है आईए देखते हैं भारत खड़ा है अपने गौरवशाली इतिहास के महत्वपूर्ण मोड पर देश के अमरित काल की यात्रा हो गई है आरंब हमारी युवा अपने सपनों और आकांग्षाओं को मूर्त रूप देने के लिए हैं आतु इन्ही सपनों को साकार करने के लिए जुलाई 2020 में प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्व में राष्ट्रिय शिक्षानीती लॉंच की गई थी नई राष्ट्रिय शिक्षानीती युवाओं को ये विश्वाद दिलाती है कि देश अब पूरी तरह से उनके साथ है उनके होस्रों के साथ है युवा मन जिस दिशा में भी सोचना चाहिए खुले आकास में जैसे उड़दा चाहिए देश की नई शिक्षा विवस्था उसे बैसे ही आवसर लब्द कराए इस नीति के कुरियान वयन ने देश की युवाओं में एक नया जोश भर दिया है Academic Bank of Credit और Multiple Entry Exit की व्यवस्था से उन्हें पहली बार अपनी पसंद और सुविधा के अनुसार पढ़ने का मौका मिला है Online एवं Open Distance Learning का विश्थार हुआ है 75,000 विद्यार्थियों को गती शक्ती के देहत प्रशिक्षन दिया जा रहा है Innovation एवं Startup शिक्षा में Multilinguality के प्रचार प्रसार पर जोड दिया जा रहा है तो वर्षों में लाए गए इन सुधारों को कई राज्यों ने, कई संस्थानों ने लागू कर दिया है अब देश भर के शिक्षाविद और नीति निर्माता इस बात पर विमर्ष कर रहे हैं कि इन सुधारों को और गती कैसे दी जाए पिछले महिने प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्रित्व में राज्यों के मुख्य सचिवों ने इस विशय में चर्चा की अब इसी चर्चा की अगली कड़ी के रूप में आज वारानसी में तीन दिवसिय अखिल भारतिय शिक्षा समागम का उत्गाटन हो रहा है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी समागम में उपस्थित होने वाले वाइस चांसलर्स, IIT, IIM के निदेशक तथा देश भर के शिक्षा विदों नीती निर्माताओं को नीती के क्रियान वयन के विशय में मार्क दर्शन करेंगे प्रदेश की माननिय राज्यपाल महोदया, माननिय मुख्यमंत्री, भारत के शिक्षा मंत्री समागम में भाग लेंगे इस चर्चा से नीती के क्रियान वयन को नई दिशा, नई उर्जा मिलेगी और युवाओं के सपनों को मिलेगी उची उडान कुछ व्यक्तित्व ऐसे होते हैं जो अपने चरित्र, विचार और जीवन से हमें एक बहतर इंसान बनने की प्रेरना तो देते ही हैं साथ ही राष्ट के निर्मान के संसकार भी देते हैं मानमी मूल्यों में विश्वास भी जगाते हैं और अपनी जमीन से जुड़कर आसमान को छूने का साहस और बल भी देते हैं ऐसे ही व्क्तित्व का दूसरा नाम है श्री नरेंध्र मोधी हमारे माननी प्रदान मंत्री जी जिनका उदबोधन हर भार हमें एक नई अंतर दिस्टी और देशा देता है मैं बहुत ही आधर के साथ माननी प्रदान मंत्री महोदय से अनुरोद करूंगी कि राश्ट्रिय शिक्षानीति के सफल क्रियान वेन के लिए हमारा मार्ग दर्शन करें जोर्दार तालियों से एक बार पुना उन्हें नमाई उत्तर प्रदेश के राजपाल स्रीमेति आनंदी बेन पठेल यहां के लोग प्रिय मुखमंतरी योगियाति द्यान जी मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी धर्मेंदर प्रदान जी राश्ट्रिय शिक्षानीति की ड्राप्टिंग कमिटे के चैर्मेन के कस्तुरियंगन जी सरकार के अन्य मंत्रीगन इस सम्मेलन में भाग ले रहे सभी वाई चांचलर्स सिक्षा संस्थाओं के इन्यदेशक सभी शिक्षगण शिक्षावीद देवी और सजनो अखिल भारतिय सिक्षा समागम का यायोजन उस पवित्र धर्ति पर हो रहा है जहां आजहादी से पहले देश की इतनी महत्वकुन यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई थे ये समागम आज एक ऐसे समय हो रहा है जब देश अपनी आजहादी का अमरित महोसो मना रहा है अमरित काल में देश के अमरित संकल्पों को पुरा करने की बड़ी जिम्मेदारी हमारी सिख्षा व्यवस्था पर है हमारी युवा पीड़ी पर है हमारे हाँ उपनिश्दों में भी कहा गया है विद्दया अमरुतम अस्नुते अर्थात विद्द्या ही अमरत्व और अमरुत्व तक ले जाती है काशि को भी मोक्ष की नगरी इसलिए कहते हैं क्योंकि हमारे हाँ मुक्ति का एक मात्र मार्ग ग्यान को विद्द्या को ही माना गया है और इसलिए शिक्षा और सोध का विद्द्या और बोध का इतना बड़ा मंथन जब सर्व विद्द्या के प्रमुक केंद्र काशि में होगा तो इससे निकलने वाला अमृत अवश्य देश को नई दिशा देगा मैं इस वर अवसर पर महामना मालवियाजी के चरणों में नमन करते हुए इस आयोजन के लिए आप सभी को शुब कामनाए देता हूँ मैं काशी का साउसद हूँ मेरी काशी में आप पधारे हैं तो एक प्रकार से मैं होश्ट भी हूँ आप इन सब के साथ साथ मेरे भी महमान हैं मुझे विश्वात है कि व्यवस्थाओं में ज्यादा आपको असुविदा नहीं होगी प्रबन करने का सब ने भरपूर प्यास भी किया होगा लेकिन फिर भी अगर कोई कमी रह गई है तो वो दोश मेरा रहेगा और एक खुष्ट के ना थे कोई भी आपको असुविदा हो जाएं तो उसकी शमा में पहले से मांग लेता हूँ साथियों मैं अभी एक कारगम करके आ रहा हूँ यहां मध्धान भोजन के लिए एक सेंटरलाइज कृष्ट का काम था लिकिन वहां मुझे मेरी काशी की सरकारी स्कूल के 10-12 साल की उमर के बच्चों के साथ गप्पे गोश्टी करने का अउसर मिला और वहां से निकल कर गया हाँ आए आपको और मैं उनसे सुनकर के आया हूँ और आपको सुनाने आया हूँ और मुझे कहना होगा और मैं तो चाहूँगा जब मैं अगली बार आओंगा तो जिस स्कूल के बच्चों साथ मुझे मिलना हुआ है मैं उनके जो टीचर्स हैं उनको मिलना चाहूँगा आप कल्प ना कर सकते हैं कैसा विचार में यह क्यों आया होगा मेरे मन पर इतना प्रभाव प्यांदा हुआ दस पंदरा मिनिट का यह अवसर था मेरे पास लेकिन जो प्रतिभाव उन बच्चों में थी जो टाइलेंट थी जो कॉन्फिड़न्स था और जो वैविदता थी और वो भी एक सरकारी स्कूल के हमारे सामान ने परिवार के बच्चों की है जो टाइलेंट वो बच्चे वहाँ प्रस्तूत कर रहे थे आपके परिवार में भी अगर आपका पोता नाती अगर ऐसी टाइलेंट आपके सामने रखेगा तो जब भी महमान घर में आएंगे आप उसको खड़ा कर देंगे जड़ा देखो महमान आए वो तुम सुनाओ मेरा कहने का तात्पर यह है कि बर्तमान पीडी का यह सामर्थ है उनकी ख्शमता जब वो आप जहां है वहाँ पहुँचेंगे पदपे नहीं उस इंस्टिटूट में आप तो नहीं होंगे आप ऐसी इंस्टिटूट बना के जाएंगे कि इस प्रतिभा के बच्चे आने वाले दिनों में आने वाले हैं उनको वहाँ कमी नजर ना आएं यह काम सबसे बड़ा आपके जिम्में है और मुझे भी स्वाफ है कि अगले तीन दिनों तक यहां जो चर्चाव और विमर्ष होगा उससे राष्टिय सिख्षा निति के क्रियान वैन को प्रभावी दिशा मिलेगी साथियों आप सभी जानते हैं कि राष्टिय सिख्षा निति का मुलाधार सिख्षा को संकुचित सोत के दाहरे से बहार निकालना और उसे 21 सदी के आधुनिक विचारों से जोडना है हमारे देश में मेधा की कभी कोई कमी नहीं रही है लेकिन दुरभाग से हमारे ऐसी व्यवस्ता बना कर दी गई थी जिसमें पढ़ाई का मतलब केवल और केवल नोकरी ही माना जाने लगा था सिक्षा में ये विकार गुलामी के कालखन में अंग्रेजों ने अपनी जरुरतों को पुरा करने के लिए अपने लिए एक सेवक वर्ग तैयार करने के लिए किया था आज हाती के बाद इसमें थोड़ा बहुत बढ़लाव हुआ भी लेकिन बहुत सारा बढ़लाव रहे गया अब अंग्रेजों की बनाई विवस्ता कभी भी भारत के मूल स्वभाव का हिस्सा नहीं थी और नहो सकती है अगर हम हमारे देश की पुरादे कालखन की तरब नजर करें हमारे हां शिक्षा में अलग-अलग कलाओं की धारणा थी और बनारस तो मेरी कासी तो इसका जिवन तो धारण है बनारस ज्यान का केंद्र के वल इसलिए नहीं था क्योंकि यहां अच्छे गुरुकुल और सिक्षन समस्तान थे बनारस ज्यान का केंद्र इसलिए था क्योंकि यहां ज्यान और सिक्षा बहुत आयामी मल्टी सेक्टरल थी शिक्षा में यही विविदता हमारी सिक्षा विवस्ता का भी परिणास्तोत होनी चाहिए हम केवल केवल दिगरी धारगिवा तैयार न करें बलकि देश को आगे बढ़ने के लिए जितने भी मानव समसाधनों की जरुत हो हमारी सिक्षा विवस्ता वो देश को उपलब्द कराएं देश को दे इस संकल्ब का नेत्रुत्व हमारे सिक्षकों और सिक्षन समसानों को करना है हमारे सिक्षक जितनी तेजी से इस भावना को आत्मसाथ करेंगे छात्र छात्राओं को देश के युवाओं को उतना ही ज़्यादा देश के आने वाले बविश को भी उतना ही ज्यादा लाव होगा साथियो नए भारत के निर्मार के लिए नई व्यवस्ताओं का दिर्वां आधूनिक व्यवस्ताओं का समावेश उतना ही जरूरी है जो पहले कभी नहीं हुआ जिन लक्षों को पाने की देशने कलपना भी नहीं करता था वो आज के भारत में हकीकत हमारे सामने नर्मार हो रही है अब आप देखिए कोरोना की इतनी बड़ी महमारी से हम नक्यवल इतनी तेजी से उबरे बलकि आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ रही बड़ी अर्थे ववस्ताओं में एक है आज हम दुनिया के तीसरे सबसे बड़े स्टार्ट अप इको सिस्टिम है स्पेस टेकनोलोजी जैसे छेत्रों में जहां पहले केवल सरकार ही सब करती थी वहां अब प्राइवेट प्लेयर्स के जरिये युवाओं के लिए एक नई दुनिया तयार हो रही है पुरा अंतरीक्ष उनके बहुपास में आ रहा है दोस्तों देश की बेटियों के लिए महिलाओं के लिए भी जो क्षेत्र पहले बंद हुआ करते थे आज वो सेक्टर बेटियों की प्रतिभा के उधारन प्रस्तुत कर रहे हैं ताथियों जब देश का मिजाज ऐसा हो जब देश की रप्तार ऐसी हो तो हमें अपने युवाओं को भी खुली उडान के लिए नई उर्जा से भरना होगा अभी तक स्कूल, कॉलेज और किताबें ये तैक करते आये थे कि बच्चों को किस दिशा में जाना है लेकिन राष्ट्रिय शिक्षा नीती के बाद अब युवाओं पर दाईत्व और बढ़ गया है और इसके साथ ही हमारी भी ये जिम्मेदारी बढ़ गई है कि हम युवाओं के सपनों और उडान को दिरंतर पोसाइद करे उसके मन को समझे उसके आकांशाओं को समझे तभी तो खात पानी डाल पाएंगे उसे समझे बिना कुछ भी थोपने वाला युग चला गया है दोस्तों हमें इस बात का हमेशे धान रखना होगा हमें बैसाही सिक्षण बैसी ही संस्थानों की व्यवस्ताएं बैसाही human resource development का हमारा मिजाज अपने आपको सज्ज करना ही होगा नई निती में पूरा focus बच्चों की प्रतिभा और choice के हिसाब से उन्हें skilled बनाने पर है हमारे वा skilled हो confident हो practical हो calculated हो शिख्षान निती इसके लिए जमीन तयार कर रही है साथियों देश में तेजी से आ रहे परिवर्तन के बीच सिख्षा व्यवस्ता और इससे जुड़े आप सभी महनुभाव की भूमिका कितनी एहम है इसका एक उधारण मैं अपने गुजरात के मुख्यमंत्री काल के शुरुवात के कालखन का अनुभवद बताता मैं नाया मुख्यमंत्री बना था सरकार वरकार की दुनिया से मेरा कोई नाता ही नहीं था मैं बहुत दूर था अच्छानक काम आया था तो मैंने एक कारकम बनाया था मेरे सभी सचीवों को मैंने कहा कि आप ही आपके डिपार्टमेंट के मुख्यमंत्री है और मुझे बताईए पांच साल में आप अपने डिपार्टमेंट को कहां ले जाओगे कैसे ले जाओगे एचिव क्या करोगे उससे गुजरात के सामाने मानुवी के जीवन को क्या लाब होगा उसका एक आपका वीजन और पूरी डिटेल के साथ प्रेजिंटेशन कीजिए ये मैंने सभी विभागों के सचीवों को कहां और हर दिन शाम को पांच बजे सभी मेरी मंत्री परिशत के मंत्री और सभी सचीव हम बैठते थे और एक सचीव आकर के अपने विभाग का पूरा प्रेजन देते थे पर डिबेट होती थी सभी सचीव जो पहले भी कोई अग्रिकल्टर सचीव रहा होगा वो भी वहां बैठा हुआ ह सब लोग अपने अपने विचार रखते थे डिबेट होती थी हमारे मंत्री भी डिबेट करते थे मैं सुनता रहता था सीखने का प्रेयास करता था एक दिन और ये कारकम मेरा करीब महिने भर चला था और शाम को पांच मिज़े शुरू होता था राद दस बज़े तो बड़ी मुश्किल से घर जाने की इजाज़त बिलती थी और बड़ा ही बड़ा ही इंटेंट्स के वो कारकम चला और शायद हिंदुस्तान के इतियास में पहली बार ऐसा हुआ होगा तो मेरे हाँ उद्योग के जगत के समंदीत प्रेजेंटेशन हुआ है आने वाले दिशनों में वो उद्योगे क्या क्या देखते हैं आने वाले दिनों में उद्योगे क्विकास कैसा होगा सारा बता रहे तो कारकम पूरा होते ही सिख्षा सचीव मेरे पास आए क्योंकि दूसरे दिन सिख्षा सचीव का कारकम था उसने कहाँ साब मैं कल नहीं कर पाऊंगा मैंने कहाँ क्या बात करते हो भई एक महने पहले आपको तैयरी करने के लिए कहाँ और आप लास्ट मोमेंट कह रहे हैं नहीं कर पाऊंगा उन्होंने कहाँ तैयार तो है मैं कर सकता हूं लेकिन आज जो मैंने अवद्योगी की विकास का जो प्रेजेंटेशन देखा उसको देख करके मुझे लगता है कि हमारा उनका कोई मेली नहीं है हम बाएं जा रहे हो दाएं जा रहे तो मैं इसकी लाइट में मेरे जो प्रेजेंटेशन है उसको मोडिफाइ करने के लिए मुझे समय चाहिए तब जाकर के हम एक इंक्लूजिव ग्रोथ की दिशा में साथ मिलकर के शिक्षा होई इंडस्टी चल सकते हैं हमें भी अब तो पुरी दुनिया का पता होना चाहिए हर उनिवर्सिटी में काम होना चाहिए कि दुनिया आगे किस तरब जा रही है कैसे जा रही है उसमें हमारा देश कहां है उसमें हमारे युवा कहां है आने वाले 15-20 साल उन बच्चों के हाथ में भारत होने वाला है उनको मैं कैसे तैयार कर रहा हूँ यह हमारा बहुत बड़ा धाइप है दोस्तों और इसी तज़ पर हमारे सभी सिक्षन समस्थानों को भी खुद से पूछने की जरूरत है कि क्या हम फ्यूचर रेडी है मैं आज दिन बिता रहा हूँ क्या हम एक्जाम ले रहा हूँ क्या यही मेरा मैं जिस पत पर हूँ वही काम है क्या मेरा काम यह है कि मैं ऐसी संस्थान खड़ी करके जाओंगा कि आज जो बच्चा मेरी स्कूर कॉलेज में आएगा आज आदी कि जब सो साल होंगे जब वह बहुत बड़ी महत्वपूर्ण भूमी का निभाता होगा तब मेरा देश वहाँ पहुचेगा मैं वो विवस्ता आज पैदा करके जाओंगा आप सब को वर्समान को समालना है आपके पहले जो करके गए है उसको आगे बढ़ाना है लेकिन आज जो काम कर रहे हैं उनको फ्यूचर के लिए ही सोचना होगा और व्यवस्ताएं फ्यूचर के लिए विक्सित करनी होगी क्योंकि आज बच्चों की जिग्यासा ऐसी होती है जिनके उत्तर अभी मैंने कहा मैं जिन बच्चों को मिलका यहाँ हूँ आपको भी घर में पता चलता होगा छोटे-छोटे आपके पोते-पोती भी आपको सवाल पूचते होंगे आपके नने-मने बेटे कर पो सवाल पूचते होंगे आपको सोचना परता होगा अरे वह यह कहां सर खा रहा है वो सर नहीं खा रहा है आरका सर उसको जवाब नहीं दे पा रहा है दोस्तों बहुत आपके हर किसी के घर में यह अनुभाव आया होगा जी आज की पीड़ी जीन बातों को लेकर के आती है वो तो गूगल पर दस चीजे समाल पुद्धी बोले आप क्या कह रहो गूगल तो यह कह रहा है आपको काउ से तैहर करना होगा अपने आपको आप गर में भी उसके अपनों बैच्चों के साथ मिसमेच अनुभाव कर रहे हैं जब स्कूल कॉलेज के केंपस के अंदर बहुत बड़ी मात्रा में युवापीडी होगी इस प्रकार से नई सोच के साथ आई होगी और हम वहां उसके यो सबस्ताओं को विक्सित करें मैं भी कुछ दिन पहले डिजिटल इंडिया अभ्यान के तहट गांधी नगर में एक एग्जिबिशन देखने गाया था वहां सरकारी स्कूल के बच्चे थे बारवी दस्वी या इलेवंध के बच्चे थे वहां बच्चों ने जो प्रोजेक्ट तयार किये थे जो आइडिया रखे थे मैं बहुत उसको समझने की देखने का प्यास करता था और मैं प्रभावित हुआ था इन बच्चों के काम से रिसर्च का ऐसा पोटेंशल कम उम्र में ऐसे ऐसे इनोवेशन वाली बाते सुनकर मैं दंग रह गया वहां कई बच्चे बायोटेक और जनेटिक्स में इंटरस्टेट थे उनकी क्लास में जब साइंस की फंडमेंटल्स पढ़ाई जा रहे तब वो जीन मैपिंग एफिनेटिज क्रॉमोटरग्राफी और जनेटिक लैबरी बेस टूल्स की बात कर रहे थे मैं उनके काम को देखकर सोच रहा था कि जब यह हायर एजुकेशन में पहुचेंगे तो हमारे इंस्टिटूसर्स इनकी आधुनिक सोच के मताबिक तैयार होंगे क्या अगर हम इन बच्चों के लिए उनके हायर एजुकेशन में पहुचने का इंतजार करेंगे तब तक दुनिया बहुत आगे निकल जाएगे दोस्तों इसलिए हमें ये अभी से सोचना होगा कि जिस उम्र में भी बच्चों के मन में मोटिवेशन है उसी उम्र में उन्हें गाइडन्स और रिसोर्स मेले इसका प्रबंद हमने सोचना पड़ेगा हमें अपने समस्थान में ऐसी व्यवस्थाक तैयार करने पर काम करना चाहिए साथियों इस से महिने के आखिर बहें 29 जुलाई को राष्ट्रे शिक्षानिती को दो साल पूरे होने वाले है और अभी दर्मेंद्र जी बता रहे थे कि बहुड़े मन्थन के बाद ये शिक्षानिती बनाई कस्तु रंगन जी ने बहुत अच्छा नित्र तो दिया उसकी कारणे संबव हुआ और हमतना विविद्यता भरा देश और राष्ट्रे शिक्षानिती का इस प्रकार से स्वागत हो ये अपने आप में बहुत बड़ी सिद्धी है जी बहुत बड़ी सिद्धी है लेकिन इसकी विशेषता देखिए इसको बनाने में तो मंखन हुआ आम तोर पर सरकार का स्वभा होता है एक डॉक्यूमेंट बन जाता है वो डॉक्यूमेंट समय के भरो से छोड़ दिया जाता है कुछ वेक्तियों के भरो से जोड़ जाता है आपके भी टेबल पे कुछ दिन शोभा बढ़ाता है डोकुमेंट फिर वो भी टेबल प्रे से हड़ जाता है को नय डोकुमेंट आता है वो जगा ले लेता है बात वही समाप तो हो जाती अनुबव आपको भी है यहां बैटे हुए लोगों को भी है हमने ऐसा नहीं होने दिया हमने हर पल इस राष्टि शिशानीति को जिंदा रखा है मैं स्वयम भी इतने कम समय में कम से कम पचीश सेमिनार में गया हूं शायदी पचीश से ज़्यादा और इसी विशे पे मैं बोलता रहा हूं यह रिपोर्ट देने के बाद स्वयम कस्तुरी रंगन जी लगातार समवात कर रहे हैं हर खेत्र क पूरी सरकार के सभी डिपार्टमेंट लगातार कोशिश कर रहे हैं कि यह क्योंकि 30 साल के बाद आया हुआ कि सिर्फ कांगेज का ढर्रा हमारे पास पहुंचाने से पर होगा नहीं जी आप भी यहां जब तीन दिन मन्थन करोगे उसकी कई बारी क्या है जो साहिद आपने पूरा पन्ना पन्ना पढ़ लिया होगा लेकिन आप नई तरीके से आपके सामने उजाकर होगी इसलिए सिरंतर मन्थन की योजना बना करके यहां से जाना सिर्फ यहां से आप सुन करके मत चला जाना आपके साथ जुड़े हुए जो बागी साथी है बेपी ऐसा ही मन्थन करें उसमसे और अम्रत निकाले जी तब जाकर इसका लाब होगा और इसके इंप्लिमेंटेशन की जो उसकी हर बारीगी पर हमें गोर किया करते रहना चाहिए साथियों आज जब कोई काम अपने हाथों में लेता है तो समस्याएं के समाधान भी तेजी से निकलता है समस्या समझ कर गए आर मैं कहां पड़ू इसमें तो समाधान कभी नहीं निकलता है साथ इन दो सालों में देश राष्ट्रिय शिक्षा नित्य को लागू करने के जिजा में कई ठोस कदम उठा चुका है इस दोरान एक्सेस, क्वालिटी और फूचर रेडिनेस जैसे जरूरी विश्यों पर हुई वर्क्षॉप ने भी बहुत बदी बतत की है देश विदेश के अकडिमिशन्स इनसे जो चर्चाएं हुई मेरा भी देश के शिक्षामंत्रियों के साथ, शिक्षाविदों के साथ जो संबाद हुआ उसने भी इसी गति को आगे बढ़ाया है और अभी कुछ दिन पहले हमारे धर्मंद्र जी ने देश भर के शिक्षा मंत्रियों को भी बुलाया था, जैसे आपके साथ चर्चा कर रहे हैं, उनके साथ भी की थी, लगातार कोशिच हो रही है कि इन चीजों को हम सत्प्रतिशत सांकार कैसे कर पाए हैं, राज सरकारों न इस बड़े बड़लाव में भागिदार बन रहा है, साथियों, नई राष्टिय शिक्षानीती के लिए देश के एजुकेशन सेक्टर में एक बड़े इंफ्रासेक्टर ओवरहॉल पर भी काम हुआ है, आज देश में बड़ी संख्या में नए कॉलेज खुल रहे हैं, नए IIT और नए IIM के सापना हो रही है, 2014 के बाद से देश में मेडिकल कॉलेजों की संख्या में 55 प्रतिशत की बृद्धी हुई है, युवाओं को बहतर अवसर देने के लिए युनिवर्सिटी में समान स्टेंडर्स के लिए इस वर्ष कॉमन युनिवर्सिटी एंटरेंस आगू किया गया है, ऐसे ही कई और भी रिफॉर्म किये गये हैं, देश के इन प्रयासों का प्रणाम है कि वर्ल उनिवर्सिटी रैंकिंग में भारतिय संस्तानों की संख्या में धीरे धीरे प्रवेश हो रहा है, संख्या में बृद्धी हो रही है, ये बड़लाव केवल शुरुआत है, अभी हमें इस दिशा में लंबी दुरी ताय करना है, साथियों मुझे ये भी संतोस हैं कि राश्ट्रिय शिक्षानिती अब मात्रु भाशा में पढ़ाई के रास्ते खोल रही है, इसी क्रम में संस्कृत जैसी प्राचिन भारतिय भाशाओं को भी आगे ब जवस्ता है, काशी की धर्ती से हुई ये शरुआत, निश्चित ही भारतिय भाशाओं और भारतिय संकल्पों को नई उर्जा देने का काम करेगी, साथियों मुझे पूरा विश्वास है, आने वाले समय में भारत दुनिया में बैस्ष्विक सिक्षा का एक बड़ा केंदर बन कर उभर सकता है, भारत केवल दुनिया के उवाओं के लिए एजुकेशन डेस्पिनेशन बन सकता है, बलकि दुनिया के देशों में भी हमारे उवाओं के लिए नए आउसर बन सकते हैं, इसके लिए हमें अपने एजुकेशन सिस्थिम को इंटरनेशन स्टेंडर्स पर तैयार करना होगा इस दिशा में देश लगाता प्रयास भी कर रहा है हार एजुक्वेशन को इंटरनेशन स्टांडर के हिसाब से तैयार करने के लिए नई दिशा निर्देश जारी किये गए हैं करीब 180 उच्च शिक्षा समस्तानों में अंतराष्टिय मामलों के लिए विश भारत के महार की व्यवस्ताओं से भी परिचित होने का प्रयास करें यह नई व्यवस्ता भारत के शिक्षा व्यवस्ता को अंतराष्टी अनुफ़ाओं से भी जोड़ने में मदब करेगी साथ्यों इन तीन दिनों में आप लोग अलग-अलग सेशन में कई महत्पण विश शेत्रों में नए रास्ते खुले युवापीडी का मारदर्शन हो दुनिया के कई देशों ने अलग-अलग शेत्रों में जो रफ्तार पकड़ी है उसमें एक बड़ा योगदान वहां की युनिवर्सिटी का भी है युनिवर्सिटी लगातार सामाजिक आर्थिक और कि हमें अपने यहां भी विक्सित करने की जरूरत है इसे यंग जनरेशन को देश और देश की नीतियों की समझ आती है और उसकी संभावनाओं से भी परिचित होते हैं मेरा हमेशा से मानना रहा है कि देश के युवाओं की इनोविटिव सोच और नए एडिया से नई व्य मैं चाहूंगा कि इसे लेकर भी आप सब करता करें कोई रोड़ बब त्यार करें उनिवर्सिटी कैसे सरकार के साथ अलगरे छेत्रों में पार्टर्शिप कर सकते हैं इस बारे में भी सोचा जाना चाहिए अपने एक्सपर्टीश आपको ही तै करनी है आप जिस छेत्र में उसे लेकर सर्वे और स्टेडी करें सरकार को सुझाव दें आपकी उनिवर्सिटी का जो 500 किलोमेटर का जो दायरा होगा वहां की जन सामानी की समस्या क्या है उसके उपाय क्या है रिसोर्सिज क्या है उस रिसोर्सिज के लिए क्या किया जा सकता है वहां के सामानी व्यक्त चलती है तो उसके अच्छाईयां क्या है कम्यां क्या है सुधार की संभावनाएं क्या है बढ़िया रिपोर्ट बन सकता है यह सारी बाते सरकार के अंदर घंबी तार्ट से गलिया जाए बहुत बड़ा प्रेणाम आता है मुझे आथ है मैं गुजराफ में था तो एक बार सर युनिवर्सिटी के लोगों ने रूरल लेवलप्मेंट में काफी रिसेज करके कुछ किताबे तियार के थी उत दिन मुझे गिप्ट की मैंने जड़ा बड़ी बारी के सुझ को देखा मुझे बड़ा इंटरेस्ट लगा मैंने डिपार्मेंट को काम दिया मैंने का भई य मेरे काम में इतनी मदद आई विद्यार्फियों ने टीचर्स ने किया हुआ काम था जो सरकार में एर कंडिशन कमरे में बैठ करके निरने करना मुश्किल होता है जी जो फील्ड में हमारी ये पीड़ी जाती है बहुत ही अच्छा उसका अर्क निकालकर के लिए आती है और कुछ चीजों का कलपणा भार का लाब हुआ हो ये भी द्यान में आता है जी और मुझे मुझे विश्वास है हमें अब जैसे हमारी यह अग्रिकल्चर युनिवर्स लेब में जो करती है कितना ही अच्छा काम करें लेकिन उसको सटीपिकर भी मिल जाया इंटरनेशनल में इसका आर्टिकल भी शब जाए उसको डिगरी भी मिल जाए लेकिन वह तो मामला लेब में ही रह जाएगा हमें आरे पास लेब टू लेंड का भी तो रोड मैप होना चेहें ना जो लेब में है वो लेंड पर भी तो उतरना चेहें ना और जैसे लेब टू लेंड होना चाहिए वैसे ही लेंड पर उनिवर्सिटी में नहीं गए ऐसे लोगा अनुभव भी बहुत ज़ाता होता है और जो लेंड का अनुभव है उसको लेब में भी लाना चाहिए और लेब में वो कैसे आए रिसर्च को कैसे एंड्रिश करे परंपरा का अनुभव को कैसा करे यह सोच करके हम कदम उठाने सकते हैं इसी तरह हमारे कैसे यह जो है नहीं करूंगे निकल रहें इसा इसलिए क्योंकि आज के समय में प्रणाम और प्रमांगों की जरुद होती हैं घर नहीं हैं्प Bitte लेता होता है परिणाम मिलता है लेकिन हम मानके चले और सभी उनिवर्सिटी के दुटर मेरे कुछ नस यहां से सुन करके जाए तो चलेगा दो शब्द मेरे सुन करके चलके जाईएगा और उस पर मंथन कीजिए जा हमें परिणाम तो मिल जाते हैं लेकिन प्रमान नहीं होते हैं और इसलिए हमारे पास परिणाम के साथ साथ प्रमान होने चाहिए हमारे पास डेटाबेज होना चाहिए हमारे पास उसका पूरा डेटेल रेकॉर्ड होना चाहिए कहां से कैसे बड़ला हुआ है हम भावनाओं के आधार पर दुनिया नहीं मदल सकते ही दुनिया के सामने उसे मोडल के रुपए प्रस्तुत नहीं कर सकते हैं और इसलिए प्रणाम होने के बावजुद भी प्रमाण की आवशक्ता आज के विश्व को बहुत जरूरी है और इसलिए अब हमारी उनिवर्सिटिज को जो परिणाम से हम परिचित हैं लेकिन जिसमें प्रमाण का भाव है उन प्रमाण की पूर्ति करने के लिए मेकनिजम बनाना व्यवस्ता है विक्सित करना परंपरा विक्सित करना यह आप सब साथियों की मतद के बिए होना नहीं है एविडेंस बेश एविडेंस बेश ट्रेडिशनल मेडिसिन पर रिसर्ट का यह काम भी हमारी उनिवर्सिटिज बहुत अच्छी तरह कह सकते हैं साथियों हमारे देश में डिमोग्राफिक डिविडेंड हमारी बहुत बड़ी तांकत है चर्चा भी करते हैं लेकिन क्या कोई उनिवर्सिटि जिसने इसका स्टड़इ चिया है Bien इस builder है क्या क्या दुनिया में जब demographic dividend का अवसर आया था तब उस दुनिया के उस देश ने किस प्रकार के कड़म उठाये थे वहाँ की university कैसे भवार करती थी और उसका benefit कैसे लिया बहुत बहुत को कहते हैं दोहराते हैं लेकिन demographic dividend के संभावनों पर हम क्यों न काम करें उस सामर्थ का उपयोग हम आने वाले 20-25-30 साल के लिए देश को कैसे दे सके ऐसे ही हम देखते हैं अब दुनिया के देशों के स्थिति देखिए सम्रुद्द से सम्रुद्द देश भी इस बात से परिशान है कि वहाँ लोगों की आयू बहुत बढ़ रही है aging problem है और युवाद पिड़ी नक के बराबर हो रही है बहुत बढ़ा बल्क बुजुर्गों का है उनको जो दुनिया चलानी उसको चलानी पाते है अब ये चक्र ऐसा है हरे को आना ही आना है आज हमारा देश युवा है कभी हमारा देश भी ऐसा ही होगा जिसमें युवा कम होगे बृद्ड ज्यादा होगे वो दिन आने वाले हैं क्या दुनिया में अभी से कोई है जो इस प्रकार के बृद्धत्व के कारण उस देश की जो स्थितिया बनी है उसकी सॉल्यूशन के लिए उन्होंने रास्ते क्या खोजे है यूद का अभाव में वो समस्याओं का समाधार कैसे कर रहे हैं कौन सा ऐसा मेकानेजम बनाया है कि चीजें बरिश भूर्दी आगे बढ़ रही है यह स सारे सोचने का काम मेरी उनिवर्षिटिज का सहज स्वभा होना चाहिए उनिवर्षिज में आपके लिए मैं अभी से मैं मानता हुं हम रिसार्च और काम करने का अच्छा स्कोप होता है और इसके कारा जिन बच्चों को प्रजेक्ट देते हूंका इक विजन मनता है उनको भी नई चीजे समय देका आफसर मिलता है अब क्लाइमेट चेंज की इतनी बड़ी चर्चा हो रही है क्लाइमेट के फिल्म है भी हमारे लोग अगर काम करें तो अस्मित संभावना है हमारे पास अब हमारे हमने देश में एक योजना बनाई है CDRI की क्लाइमेट कि स्थिती में हमारा इंफ्रस्ट के रहसा होना चाहिए कि जो उसका सामना कर सके रिजिलियंट क시면ी होना चाहिए उस पर हमारे रिशर्ड के वर हम कैसे करेंगे पहले के जमाने में जो चीजें बनाते थे तम नहीं इतनी बार आती थी नहीं बरसा होती साथ uh अब वो हमसे उल्टा चल दी है, हम उसे उल्टा चल रहे हैं और इसलिए हमें इस नए संकट के सामने जीना कैसे उसको सिखने के लिए बवस्ता करनी चाहिए आज सारी दुनिया सोलर पावर की तरफ बढ़ रही है भारत भागेवान है कि उसके पास तप्ता हुआ सूरज है उस तप्ते हुआ सूरज की मालिकी हम कैसे उप्लो करें धूendar उसके सामर्थ को हम अमारे जीन जीन बवस्तार का हिस Toni कैसे बनाए सोलर पावर को हमारे यह इतना महतम दिया गया है लेकिन हम research के द्वारा नए ने अनुसंदान के द्वारा आज नए उक के हिसाब से नए वेग्यानी संसातनों के साथ इस उर्जा को इस्तिमाल करने के लिए हमें काफी काम करने की जरुवत लग लग लिए हैं उसी तरह साथ यहां हर भ्यक्ति के दिल में इस बात अब गर कर यहां बैस्वच्च भारत के विशे में कोई कॉम्प्रिबार नहीं होना थी लेकिन बात महां से बनती नहीं है जब तक हम बेस्टू वेल्ट की तरफ की योजनाय नहीं बनाते हैं यह जो कूड़ा कच्रा निकलता है उसका circular economy क्या हो सकती है उसका best product क्या हो सकता है यह तो university research करके देश सकती है जी हमारे नएने लोग होते हैं प्रयोग करके देश चेह सकते हैं हम बेस्ट पर से बेस्ट कैसे बनाए हम circular economy को कैसे मजबूत करें और खासकर local level पर circular economy कैसे कितने इक्षेत्र आज हमारे students के लिए खुले हुए है आज देश sports के ख्षेत्र में भी नए आत्मई स्वास्कतान नए उपलब्द्य हासिल कर रहा है हमारी universities ऐसा नहीं होना तरही है कि अब sports university यहां बन रही है इसलिए बाकी university के नवजवानों को sports से कोई लेना देना है जी नहीं हमारी university की मैदान शाम को भरे रहने चाहिए हमारी university यह लक्ष बना सकती है एक एक university तरह कर सकते हैं कि आने बार से बरसों में मेरी university कितने gold medal ले आएगी मेरे स्कूल के कितने विद्यारती मेरी college के कितने विद्यारती आएगे बढ़ेंगे यह इस university के target क्यों नहीं होने चाहिए दोस्तों दुनिया के केतने देश में मेरे देश के मेरी university के बच्चे खेलने के ले जाएंगे मैं उनको कैसे प्यार करूँ उनको एक फोजर में लेगा बेभी मेरी एक बहुत बड़ी अमानत बन जाए गया है सात्यों मैं स्ट्रे विचारों को इसलिए रख रहा हूं अंगिलत संभावनाए है और राष्ट्य शिक्षानीती ने आपके हाथ में आउसर दिया है जो पिछले वार्षों में हमारे पात नहीं था इस राष्ट्य शिक्षानीती कराना आए है यह हमारा काम है उसको आगे सात्यों सब को याद रखना होगा कि देश के भविष्ट निर्बान का राष्ट्य शिक्षानीती का नेत्रुत्वा आप सब सात्यों के हाथ में हैं मुझे भी स्वात है कि अखिल भारतिये शिक्षा समागम में आपके मंतन से निकलामरुत आपके सुझाव देश को एक के लिए नहीं आने वाले कल के लिए त्यार करना है अगर आने वाले कल के लिए त्यार करना है तो आपको आने वाले साल के लिए त्यार होना है अगर आप आने वाले साल के लिए त्यार होते हैं तो आपकी इंस्टिटूट को आने वाले सो साल के लिए त्यार करना है तब पूरी परंपरा हमें नई चेतना और प्रेणा देने वाली परंपरा है उस परंपरा में से कुष्ग कुछ अमृत की अम्रूत बिंदू आपके भी नसीब आएंगे जो बिंदू लेके जाएंगे वहां जब आप उसको रखोगे उनिवर्सिटी भी आने वाले अमृत काल में भारत के उज्वल भविश्कों घरने के लिए काम आएगी मैं फिर एक बार विभाग का इस कार्कम के रिच्छना के लिए धन्यवाद करता हूं आप सब उत्सा और उमं के हैं तो जरूर उसको आगे बढ़ाएंगे मेरी आपको बहुत-बहुत शुक्तमना हैं बहुत-बहुत धन्यवाद है बहुत-बहुत धन्यवाद माननी प्रधान मंत्री जी आपके प्रेरणादाई उद्बोधन और बहुमूल मार्ग दर्शन के लिए हमें विश्वास है आपके मार्ग दर्शन से राश्ट्री शिक्षानीती अपने लक्षों को प्राप्त करेगी